नमस्ते पीपल वेलकम और वेलकम बैक टो माई चैनल तो कॉलेज के चुट्टिया चल रहे हैं और ओविसली उस चुट्टियों का कुछ तो यूटिलाइजेशन होना चाहिए कहीं तो गूम के आओ लेकिन इतने गर्मी है कि कहीं गूमे जाने का मनी नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा हिम्मत जुटाई और ट्रिप प्लान की और वो भी सिफ एक दिन के लिए और ओली वो सिक्सार्स तो चले चोटी से ट्रिप पर तो हमारा सबसे पहला स्टॉपच था नमोगाट जो की बहुत संदर है बहुत काम एंड पीस है वहाँ पर लेकिन ही हमारा अक्चुल स्टॉपच नहीं है वो तो आटो वाले भाया को अपना सी एंजी गैस फूल करवाना तो आटो में इसलिए हम लोग रुके थे टाइम पास के लिए बट हम लोग को एक्चुली में मंदिर आना था है एंड हेवी आर तो गंगा जी का दर्शन करके हम लोग आ गए मारकंडे महादेव मंदिर में बाइद वे यह मेरा फॉर्स ताइम ता मुझे पता भी नहीं था यह कोई मंदिर है यहां पर बट इट वोज टेंपल प्लीस तुम लोग जरूर आना अगर आसपास वरानसी के रहते हो एंड हम लोग ने फिर महादेव को चड़ाने के लिए गंगा जल, फूल, बेलपता अल दोस तिंग्स वे टूक बट इतना भीड था ना वहां पर हम लोग कैसे तैसे दर्शन करके निकले वहां से अब तो सुबर से कुछ भी नहीं खाया, इतना भूग लग रहाता तो वह स्टॉप अट धाबा एंड लेट सी वाट सेर इन दे फूड चलो भूग तो मिट गई लेकिन अमारा में देस्टिनेशन था वो क्या है? Of course, the Suharved Mahamandir Dharm, the biggest meditation center in Varanasi. I mean, it was inaugurated by Prime Minister Narendra Modi and just look at the infrastructure, so precise and यह अभी under construction है, पूरा नहीं बना है, बस इसका ground floor ही बना है, but how precise, so cute and aesthetic obviously and under cameras allowed नहीं था, but still I managed to take some photos, किसी को बताना मत secret है, okay? और फिर हम लोग वहाँ से चले गए स्वागत गेंद्र, वहाँ पर हम लोग को meditation करना सिखाया जाएगा and वहाँ पर थोड़ा से snacks भी मिला था, like दिल का लड़ू kind of thing, जो कि मुझे बहुत गंदा लगा, तो मैंने अपनी ममा को दे दिया and फिर हम लोग गए meditation center तो वहाँ पर हम लोग बस आदा गंटा रहे, हम लोग को लगा था कि दो तीन गंटा आराम से रह लेंगे, बट नहीं हम लोग जल्दी आ गए and उसके बाद फिर पूरा time बाकी था हम लोग के पास, तो ऐसे sudden plan बना के चलो movie देख के आते, बट कहां? तो हमारे auto वाईले भाईया ने बता है कि बगली में जे एच वी मॉल है, तो वहाँ ले चलते आपको, तो हम लोग आगए जे एच वी मॉल तो जो movie हम लोग को देखना था ना, वो बहुत late start होने वाला था, तो तब तक हम लोग सोचे कि चलो कहीं खा लेते, वैसे भी lunch time हो गया था और भूग बड़ी लग रहे थी, तो आसपास हम लोग ने देखा तो restaurant कुछ था ही नहीं, and for the first time ever we tried mcdonald's, I mean yes this was my first time ever trying mcdonald's, like literally I was so excited and nervous, nervous क्यों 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 मुझे order करना था and मुझे पता नहीं है कैसे order किया जाता है and I was literally searching on google how to order in mcdonald's but anyhow I ordered these things up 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 झाल झाल तो खाना पी न करके हम लोग आगए मुवी देखने क्योंकि तब तक टाइम भी हो गया था और हम लोग जल्दी जल्दी आए टिकेट्स लिए अपना सीर के लिए और फिर बैड गए मुवी देखने The movie's name was Savi Yes, a simple housewife attempts a daring jailbreak to get her husband out of one of the England's high security prison I mean, it was a very amazing movie And yeah, this was actually the last task of our trip Because it was a lot of fun And I hope you also enjoyed watching this trip A small trip And yeah, see you in my next video Till then, buh-bye, take care